तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने YouTube videos को Google Ads के थ्रू कैसे प्रमोट कर सकते हैं और Google Ads से आपको फ़ायदा क्या मिलता है। आपको रियल सब्सक्राइबर्स मिलते हैं, आपको वॉच टाइम तो Google Ads से मिलता है, लेकिन वो वॉच टाइम मोनेटाइजेशन के लिए काउंट नहीं होता है। लेकिन आपको फ़ायदा ये मिलता है कि जो भी सब्सक्राइबर्स आपके Google Ads के थ्रू आएंगे वो आपकी आगे आने वाली वीडियोज़ देखेंगे और उन वीडियोज़ का वॉच टाइम आपकी वीडियोज़ में काउंट होता है और इसी तरीके से आप अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं। तो आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। मैं आपको Google Ads कंप्यूटर में बताऊंगा, लेकिन यही सारी चीज़ें आप अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र में कर सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और राइट साइड में थ्री डॉट आते हैं, वहाँ पे इस पर क्लिक करना है और फिर वहाँ से डेस्कटॉप मोड को इनेबल कर देना है। यही सारी चीज़ें आप अपने फ़ोन में कर सकते हैं। तो हम चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ।
तो दोस्तों यहाँ पे आपको गूगल पे टाइप करना होगा Google Ads, और Google Ads टाइप करने के बाद आपको फर्स्ट वाली साइट पे क्लिक करने लेना होगा। वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपको अपने Google Ads के अकाउंट में लॉगिन कर लेना है। मैंने अपने गूगल अकाउंट पे 6000 से ज़्यादा रुपये अभी तक स्पेंड कर दिया है अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए, तो उसके बाद ही मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे शो कर रहा है ऑप्शन न्यू कैंपेन का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है create a campaign without a goal guidance वाले पे, और यहाँ पे वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपको कस्टम वीडियो कैंपेन पे क्लिक करना है और कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपकी कैंपेन शो हो जाएगी। यहाँ पे अपने कैंपेन का नाम लिख सकते हैं, जैसे कि मैं टेस्टिंग लिख दे रहा हूँ क्योंकि टेस्टिंग के लिए बनाई है। नेक्स्ट ऑप्शन है बिड स्ट्रेटजी। यहाँ पे ऑप्शन ये है कि आप पैसा व्यू के हिसाब से देना चाहते हैं, पर व्यू के हिसाब से, या फिर टारगेट सीपीएम का मतलब है कि आप 1000 Views के हिसाब से पैसा पे करना चाहते हैं Google Ads को। तो यहाँ पे मैक्सिमम सीपीवी ही हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिर बजट ऐड करेंगे। जैसे कि मुझे डेली का बजट लगाना है एक हज़ार रुपये, और यहाँ पे डेट भी सेलेक्ट कर लेंगे कितनी डेट तक मुझे ऐड रन करना है। तो ये वाला ऑप्शन आप पिक कर सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे एक दिन के लिए ऐड रन करना है तो यहाँ पे हम नन पे क्लिक कर देंगे। अब आपको जाना है नेटवर्क्स वाला ऑप्शन पे। इस पे जाके आपको क्या करना है, यहाँ पे जाने के बाद आपको लास्ट वाला ऑप्शन अनटिक कर देना है। पार्टनर नेटवर्क मतलब है कि गूगल के काफ़ी सारे पार्टनर है, मतलब कि जैसे कि जीमेल हो गया, कई सारी एप्लीकेशन में गूगल के ऐड आते हैं और वेबसाइट पर भी ऐड आते हैं, तो वहाँ पे आपकी वीडियो को शो करेगा। नेक्स्ट आप अपनी लोकेशन ऐड कर सकते हैं। अगर आप हिंदी लैंग्वेज बनाते हैं तो आप इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं लिख के, और पाकिस्तान, बांग्लादेश कर सकते हैं यहाँ पे ऐड। नेपाल में भी काफ़ी चीप एड रन होते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है लैंग्वेज। यहाँ पे आप लैंग्वेज आपको इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना है, आप हिंदी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब काफ़ी सारे लोगों को कन्फ्यूजन ये होता है कि लोग सोचते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करने से जो लोग इंग्लिश में वीडियो देखते हैं उन लोगों तक पहुंचेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। जब भी आप नया स्मार्टफोन खरीदते हैं तो यहाँ पे सभी स्मार्टफोन की लैंग्वेज इंग्लिश में होती है, तो ये ब्राउज़र लैंग्वेज होती है। बाकी सारे ऑप्शन को छोड़ देना है, ज़्यादा आपको टारगेटिंग स्टार्टिंग में नहीं करनी है। यहाँ पे एड ग्रुप का नेम आपको दे सकते हैं कुछ भी। डेमोग्राफिक्स में जाके आपकी टारगेट ऑडियंस जो भी है यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको भी हम ऐसा ही छोड़ दे रहे हैं। आप, आप यहाँ से कीवर्ड डाल सकते हैं, जिस भी कीवर्ड पे आप अपनी यूट्यूब वीडियो सर्च में रैंक करना चाहते हैं यूट्यूब के सर्च रिजल्ट में। जैसे यहाँ पे मैं टाइप कर दे रहा हूँ यूट्यूब थंबनेल कैसे बनाएं, फिर आपको यहाँ पे कॉमा लगा देना है और इसके नीचे आपको दूसरा कीवर्ड ऐड कर देना है। जैसे कि मैं सिर्फ ये एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, और यहाँ पे फिर से कॉमा लगा देना है। टॉपिक को भी यूज़ नहीं करना है। मेन यहाँ पे पॉइंट आ जाता है प्लेसमेंट, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। प्लेसमेंट में जाना है आपको, आपके जो भी कंपटीटर हैं उनके चैनल पे आपकी वीडियो दिखेंगी। चाहे आप उनकी वीडियोस पे ऐड लगा सकते हैं, फिर उनके सजेस्टेड में वीडियो दिखेगी, वो भी ऐड आप लगा सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं ले रहा हूँ नाम मनोज दे, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं उनका ये वाला चैनल भी, क्योंकि ऑडियंस इनकी सेम ही है, टेक्निकल योगी। कुछ ही मैंने चैनल यहाँ पे टारगेट कर ली हैं और इन चैनल पे मुझे अपनी ऐड रन करनी है। आप इनकी किसी पर्टिकुलर वीडियो पे भी ऐड रन कर सकते हैं यहाँ पे जाके। जैसे कि ये वाली वीडियो मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, जैसे ही इनकी ये वाली वीडियो को देखेगा इन पे मेरा ऐड दिख जाएगा। अब यहाँ पे क्या करना है कि आपको अपनी वीडियो का यूआरएल देना है। जैसे कि मुझे ये वाली वीडियो प्रमोट करनी है तो इस वीडियो का मैं यूआरएल यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। फर्स्ट वाला ऑप्शन है आपको स्किपेबल ऐड। स्किपेबल ऐड का मतलब है कि वीडियो के बीच में जो ऐड दिखता है उसको स्किपेबल ऐड बोलते हैं। इनफीड वीडियो ऐड, इसका नाम पहले डिस्कवरी ऐड था, लेकिन ये अब चेंज होकर इनफीड वीडियो ऐड हो गया है। यहाँ पे क्या होगा कि आपकी वीडियोस कहाँ कहाँ दिखेगी मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि दिख रहा है कि यूट्यूब होम पे आपकी वीडियो दिख जाएगी, यूट्यूब वॉच नेक्स्ट मतलब कि सजेस्टेड में आपकी वीडियो दिखेगी, और यहाँ पे यूट्यूब सर्च में आपकी वीडियो दिखेगी। अब यहाँ पे आपको अपनी हेडलाइन ऐड करनी है कि मैं ऐड कर रहा हूँ how to get hundred subscribers. अब जैसे कि मैंने यहाँ पे यूट्यूब डाल दिया नाम, यूट्यूब एक ब्रांड का नाम है, कोई भी ब्रांड का नाम आपको यहाँ पे यूज़ नहीं करना है, चाहे यूट्यूब हो गया, Instagram हो गया, जोमेटो हो गया, किसी भी ब्रांड का नाम आपको यहाँ पे ऐड नहीं करना है। हेडलाइन आपको क्या करना है, बहुत ही अट्रैक्टिव लिखनी है, देख के ही लोग क्लिक कर दें उस पर। फिर अब यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है, यहाँ पे भी मैं लिख दे रहा हूँ how to get, same आप ना लिखिएगा, मैं एग्जांपल के लिए सिर्फ बता रहा हूँ आपको, सिर्फ बताने के लिए। हेडलाइन और डिस्क्रिप्शन लिखना आपको ज़रूरी है क्योंकि यही लोगों को दिखेगा। लास्ट में आते हैं बिड पे। बिड का मतलब है कि आप पर व्यू के हिसाब से कितना पैसा पे करना चाहते हैं गूगल ऐड को। यहाँ पे गूगल ऐड की तरफ से रिकमेंडेड आ रहा है कि आप ज़ीरो पॉइंट चौवन पैसा, इतना पैसे में आपकी एड रन हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं पचपन पैसा लगा दे रहा हूँ और यहाँ पे क्रिएट कैंपेन पे जाके क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद कुछ टाइम लगेगा, आपकी कैंपेन रिव्यू के लिए चली जाएगी और लगभग चौबीस घंटे तक ही लगता है, उससे जल्दी ही हो जाता है और फिर आपका ऐड लोगों तक दिखने लगेगा।
तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको किसी और टॉपिक वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में लिख के बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।